हे दोस्तों, अपने डेली लाइफ में आप इस तरह के सेंटेंस कभी कभी बोलते हैं, भगवान कहाँ नहीं है, बुरे लोग कहाँ नहीं है, नेटवर्क कहाँ नहीं है, अच्छे लोग कहाँ नहीं है, पापी लोग कहाँ नहीं है। तो यहाँ पर हम लोग क्वेश्चन नहीं करते हैं, हम लोग बताते हैं कि भगवान सब जगह है, भगवान सर्वत्र है। वेल इस तरह के सेंटेंस को बनाने के लिए हमें किस तरह का स्ट्रक्चर को फॉलो करना होता है। वेल, दोस्तों, यदि आप मेरे चैनल में नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और सब्सक्रिप्शन बटन पर बेल आइकन दिख रहा होगा उसको भी हिट कर ले ताकि मेरा रोज आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन बिल्कुल टाइम पर मिलती रहे। तो फिलहाल हम लोग बात करते हैं इस तरह के सेंटेंस को कैसे बनाया जाए। सबसे पहले आपको राइट करना है सब्जेक्ट, जिस चीज़ की बात आप कर रहे हैं कि भगवान कहाँ नहीं है, बुरे लोग कहाँ नहीं है, नेटवर्क कहाँ नहीं है, तो ये नेटवर्क, बुरे लोग, भगवान, तो सब्जेक्ट होगा। ये सब्जेक्ट को सबसे पहले राइट करेंगे। यदि प्रेजेंट में बोल रहे हैं तो हम लोग इज लगाएंगे, यदि प्लूरल रहेगा तो आर लगाएंगे। इट मीन दैट इज या आर में से कोई एक लगाएंगे। उसके बाद राइट कर देंगे अदर वर्ड। यहाँ पर वेयर, वेयर नहीं लगाएंगे, यहाँ पर क्वेश्चन नहीं कर रहे हैं, मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। यहाँ पर हम लोग बोलते हैं कि भगवान सब जगह है, सर्वत्र है, हर एक स्थान पर है, या बुरे लोग आपको हर एक जगह मिलेंगे, हर एक जगह वो पाए जाते हैं। तो इस सिचुएशन हम लोग ये वाला स्ट्रक्चर ही यूज करते हैं। देखिए सेंटेंस आपको बेटर तरीके से समझ में आएगा। पहले सेंटेंस को लेते हैं, भगवान कहाँ नहीं है, किसी से पूछते नहीं है, बताते हैं कि भगवान सब जगह है। इसके लिए बोलते हैं God is omnipresent, God is omnipresent. Omnipresent mean क्या होता है? सर्वत्र, सर्वव्यापी, जो सब कुछ जानते हैं और वो सब जगह पाए जाते हैं, एवरीवेयर। गॉट इट? तो यहाँ पर हम लोग ओमनी प्रेजेंट का यूज कर लेते हैं। वेल, यहाँ पर और भी कई सारे फ्रेजेज और वर्ड का यूज हम लोग सीखेंगे। बुरे लोग कहाँ नहीं है, हर जगह है, बुरे लोग कहाँ नहीं है, इसके लिए बोलेंगे the bad are everywhere, the bad are everywhere. यहाँ पर आप देखिए बुरे लोग तो द से काम चल जाता, आपने प्लूरल सब्जेक्ट पढ़ा होगा, जिस तरह से अंधे लोग द ब्लाइंड, गरीब लोग द पुअर, अमीर लोग द रिच। ऐसे वर्ड को प्लूरल बनाने के लिए हम लोग प्लूरल नाउन में क्या करते हैं, द लगा देते हैं आगे में, तो वो प्लूरल बन जाता है। या नहीं तो किसी एडजेक्टिव के आगे द लगाते तो वो प्लूरल बन जाता है। गॉट इट? आइए आपको सेंटेंस आपको बेटर तरीके से समझ में आएगा। अच्छे लोग कहाँ नहीं है, अच्छे लोग कहाँ नहीं है, इस सेंटेंस के लिए हम लोग कहेंगे good people are at all places. तो यहाँ पर हमने यूज किया एट ऑल प्लेसेस, जिसका मतलब होता है हर एक स्थान पर, सभी जगह पाए जाते हैं अच्छे लोग। नेक्स्ट सेंटेंस की बात करते हैं, नेटवर्क कहाँ नहीं है, इसका कहने का मतलब नेटवर्क हर जगह है। भले सेंटेंस के लिए कहेंगे network is everywhere, network is everywhere. यहाँ पर हम लोग एवरीवेयर के जगह एक कमाल का फ्रेज का यूज कर सकते हैं, at each step, network is at each step, ये भी बोल सकते हैं। एक हे दोस्तों, क्या आपको इस तरह के सेंटेंस को इंग्लिश में बोलने आते हैं? अगर नहीं तो देर किस बात की, आइए सीख लेते हैं। तुम रहने दो, मैं उसे बुलाता हूँ। तुम रहने दो, मैं उसे फ़ोन करूँगा। तुम रहने दो, मैं ही खाना बना लेता हूँ। इस तरह के सेंटेंस को बोलने के लिए सबसे पहले राइट करेंगे सब्जेक्ट। अगर सब्जेक्ट आपको दिखाना है तो दिखा सकते हैं, बट मॉडर्न में क्या करते हैं लोग नहीं दिखाते हैं, तो अंडरस्टूड ही होता है सब्जेक्ट। इसीलिए उसके बाद लगाएंगे, अगर सब्जेक्ट दिखाना चाहते हैं तो सब्जेक्ट दिखाइए, नहीं तो रहने दीजिए। उसके बाद लगाना है रहने दो। इसके लिए दो कमाल के फ्रेज का यूज कर सकते हैं आप। पहला है लेट इट बी और दूसरा है let it go. Let it go या लेट इट बी, जाने दो या रहने दो। जाने दो कोई बोलता है ना जाने दो इसे, या रहने दो, इसके लिए यूज करते हैं हम लोग लेट इट बी या लेट इट गो का। तुम रहने दो, मैं उसे बुलाता हूँ। इस सेंटेंस के लिए कहेंगे you let it be I call him. You let it be I call him. यहाँ पर यू नहीं भी बोल सकते हैं, let it be I call him या let it go I call him. Next sentence, तुम रहने दो मैं यह कर लूँगा। इस सेंटेंस के लिए कहेंगे यू लेट इट गो या you let it be I will do it. You let it go I will do it. Next sentence, तुम रहने ही दो, तुम रहने ही दो मैं बाजार खुद चले जाऊंगा। You let it be I will go to market myself. You let it be I will go to market myself. Next sentence, तुम रहने दो मैं ले आऊँगा। इस सेंटेंस के लिए कहेंगे you let it be I will take it. You let it be I will take it. यहाँ पर अंडरस्टूड है, किसी सामान के बारे में बोल रहे हैं इसीलिए इट आ गया। हे दोस्तों, यदि आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आए हैं तो दो सेंटेंस राइट कीजिए, यहाँ पर आपको दिख रहे होंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी प्रेस कर ले ताकि रोज आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन बिल्कुल टाइम पर मिलती रहे। Thanks for watching video friend. हे दोस्तों, वेल आज के वीडियो में हम लोग क्या सीखने वाले हैं? आज के वीडियो में हम लोग सीखेंगे मैं जल्दी में था और ऊपर से मुझे पुलिस ने पकड़ लिया। हे दोस्तों, कभी-कभी हम लोग अपने डेली लाइफ में इस तरह के सेंटेंस को बोलते हैं, जिस तरह से मैं जल्दी में था और ऊपर से पुलिस ने पकड़ लिया, मैं ऑफिस जा रहा था और ऊपर से उसी समय बारिश हो गया, मैं उससे मिलने जा रहा हूँ, ऊपर से मुझे गाड़ी की चाबी नहीं मिल रही है। तो इस तरह के सेंटेंस में हम लोगों ने फ्रेज यूज किया और ऊपर से, और ऊपर से, इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं? वेल, यहाँ पर और जो है और एक कंजक्शन है जो सेंटेंस को जोड़ने का काम कर रहा है, तो यहाँ एंड लगेगा और के लिए तो एंड आ जाएगा। तो ऊपर से, ऊपर से के लिए हम लोग फ्रेज यूज करेंगे on top of that, on top of that. यदि आप इस फ्रेज को एक ही साथ इंग्लिश में बोलेंगे तो और ऊपर से, इसको इंग्लिश में बोलेंगे and on top of that, and on top of that, तो एंड लगा देंगे। और अब देखिए स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर में सबसे पहले राइट करेंगे पहले वाले सेंटेंस को, सेंटेंस जिस भी टेंस में होगा उसको उसी टेंस में ट्रांसलेट कर देंगे और उसके बाद लगाएंगे and on top of that. And on top of that को राइट करने के बाद एक कमा राइट करेंगे और कमा को लिखने के बाद क्या करेंगे, बाद वाले सेंटेंस को ट्रांसलेट कर देंगे। और मजे की बात यह है, बाद वाले जो सेंटेंस है जिस भी टेंस में होगा या जिस भी मॉडल्स में होगा उसको उसी में बना देंगे। तो दोस्तों देर किस बात की है, आइए हम लोग सीख लेते हैं कुछ एग्जाम्पल की मदद से। मैं जल्दी में था और ऊपर से मुझे एक पुलिस वाले ने पकड़ लिया। वेल, यहाँ पर जो और ऊपर से के लिए हम लोग यूज करेंगे and on top of that. आइए सेंटेंस बना लेते हैं। तो जल्दी में, इसको इंग्लिश में बोलते हैं in a hurry. In a hurry में होता है जल्दी में, ये भी एक फ्रेज है।
और ये कमाल का फ्रेज है, आप इसका यूज डेली लाइफ में बहुत ज़्यादा कर सकते हैं और करते भी होंगे शायद। जिस तरह से मैं आपको सिचुएशन देता हूँ, जैसे आपको अपने छोटे भाई से कहना हो तुम्हें पापा बुला रहे हैं, तुम्हें पापा बुला रहे हैं, और आपके छोटे भाई को जब वो जल्दी में है और उसे स्कूल जाना है, वो कहेगा भैया मैं जल्दी में हूँ, मुझे स्कूल जाना है, तो वो बोलेगा I am in hurry, I have to go to school, I am in hurry, I have to go to school. By the way अब सेंटेंस की बात कर लेते हैं। तो मैं जल्दी में था, पास्ट में बोल रहे हैं, इसके लिए बोलेंगे I was in a hurry, I was in a hurry. उसके बाद आएंगे और ऊपर से के लिए and on top of that, तो and on top of that को राइट करने के बाद एक कमा राइट करेंगे और उसके बाद बाद वाले क्लास को ट्रांसलेट करेंगे। मुझे एक पुलिस वाले ने पकड़ लिया, यह पास्ट इंडेफिनिट टेंस का सेंटेंस, इसके लिए कहेंगे a police man caught me, a police man caught me. Well हमारा पूरा सेंटेंस क्या बना, I was in a hurry and on top of that a policeman caught me. I was in a hurry and on top of that a policeman caught me. Next sentence को देखते हैं। मैं ऑफिस जा रहा था और ऊपर से उसी समय बारिश हो गया। तो सबसे पहले बनाइए मैं ऑफिस जा रहा था, यह पास्ट कॉन्टिन्यूस टेंस का सेंटेंस, इसके लिए बोलेंगे I was going to office, I was going to office. उसके बाद और ऊपर से के लिए and on top of that comma write करेंगे, फिर बनाएंगे उसी समय बारिश हो गया, इसके लिए बोलेंगे इट रेन दैट टाइम। तो पूरा सेंटेंस हमारा क्या बना, I was going to office and on top of that it rain that time. Next sentence को देखते हैं। मैं उससे मिलने जा रहा हूँ और ऊपर से मुझे गाड़ी का चाबी नहीं मिल रहा है। वाले सेंटेंस के लिए कहेंगे पहले बनाइए मैं उससे मिलने जा रहा हूँ, I am gonna meet him, I am gonna meet her, लड़की है तो हर लगा दीजिए, चलिए हम लोग यहाँ हर लगा लेते हैं। I am gonna meet her, तो यहाँ पर गोइंग टू को गोना बोलते हैं, आप गोइंग टू भी बोल सकते हैं। I am going to meet her, मैं उससे मिलने जा रहा हूँ। और ऊपर से के लिए and on top of that, उसके बाद कमा, फिर लगाए थे मुझे गाड़ी का चाबी नहीं मिल रहा है। वेल ये प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस टेंस का सेंटेंस है, इसके लिए कहेंगे I am not getting the keys of the car, I am not getting the keys of the car. हे दोस्तों पूरा सेंटेंस हमारा क्या बना, I am gonna meet her and on top of that I am not getting the keys of the car. I am gonna meet her and on top of that I am not getting the keys of the car. Hey दोस्तों, you can see a sentence on the screen, write it in the comment box. If you make mistake then I will correct it. Hey दोस्तों, आपको वीडियो कैसी लगी अच्छी लगी देख लाइक कर दे, साथ साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी हिट कर ले ताकि मेरा रोज आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन बिल्कुल टाइम पर मिलती रहे। Thanks for watching.